नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. जब झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन महाराष्ट्र के एकनाथ शिंदे की तरह भाजपा के ऑपरेशन लोटस का हिस्सा बनने को तैयार नहीं हुए तो उन्हें अलग अलग तरह से याद दिलाया जाने लगा कि आपके साथ क्या क्या किया जा सकता है। और इसी अभियान से पैदा होता है यह सवाल कि क्या हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करने की तैयारी हो रही है, क्योंकि जिस तरह से दिल्ली से चालें चली जा रही हैं उसका इशारा यही कहता है। लेकिन मुख्यमंत्री होने की वजह से सोरेन को गिरफ्तार करना बहुत मुश्किल है। इसका दूसरा तरीका यह है कि भ्रष्टाचार के इतने आरोप लगा दो कि वो खुद ही इस्तीफा दे दें और इसके बाद उन्हें आसानी से गिरफ्तार किया जा सकता है। दरअसल ईडी के दारोगा ने हेमंत सोरेन को समन भेजकर अपने रांची दफ्तर में हाजिर होने को कहा, एक तरह से हुक्म दिया है, यह आदेश है। किसी राज्य के मुख्यमंत्री को कोई दारोगा तलब करे यह अपने आप में हाहाकारी है, क्योंकि मुख्यमंत्री राज्य का संवैधानिक निर्वाचित मुखिया होता है। ईडी के इस समन ने बीजेपी को मसाला दे दिया है, इसकी चर्चा आगे करेंगे। लेकिन इतना जान लीजिए कि सोरेन को ईडी का समन जारी किए जाने के बाद से झारखंड से लेकर दिल्ली तक सियासत में हलचल तेज हो गई। आपको पता ही है कि झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा, आरजेडी और कांग्रेस की मिलीजुली सरकार है, यूपीए की। इसलिए कांग्रेस और आरजेडी भी घटनाक्रम पर नजर बनाए हुए हैं। सोरेन को समन भेजे जाने की खबर आग की तरह फैली। आनन फानन में तय हुआ कि यूपीए विधायक दल की बैठक बुलाई जाए। यह भी तय हुआ कि यह बैठक मुख्यमंत्री आवास में बुलाई जाए और बैठक की अध्यक्षता भी खुद सीएम हेमंत सोरेन करे, जिससे यह संदेश जा सके कि पूरा यूपीए हेमंत सोरेन के पीछे एकजुट है। इस बैठक में झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और आरजेडी तीनों के विधायक शामिल थे। तीनों दलों के प्रदेश अध्यक्षों को भी खास तौर पर मौजूद रहने का निर्देश दिया गया था। इस बैठक के लिए दो एजेंडा रखा गया। पहला, मुख्यमंत्री को जारी ईडी का समन और दूसरा, चुनाव आयोग के लिफाफे पर राज्यपाल का बयान। बता दें कि 2 नवंबर की सुबह सुबह खबर आती है कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन भेजा है। उन्हें आदेश दिया गया है कि 3 नवंबर को दिन के 11:30 बजे रांची स्थित ईडी के जोनल ऑफिस में हाजिर हों। मतलब उनके पास केवल 24 घंटे का समय।
इससे पहले खबरें आई थी कि ईडी ने रांची जोनल ऑफिस की सुरक्षा बढ़ाने की मांग को लेकर झारखंड पुलिस मुख्यालय को एक चिट्ठी भेजी है। उसने सीआरपीएफ को भी ऐसी ही एक चिट्ठी भेजी है। तभी से ये खबरें आ रही थी कि ईडी राज्य के किसी बड़े नेता को या किसी बड़ी राजनीतिक शख्सियत को बुलाने की तैयारी में है। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा से मिले कुछ सुरागों के दावे के आधार पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को तलब किया गया है। ऐसा लग रहा है जैसे सब कुछ स्क्रिप्ट के तहत हो रहा है। इधर ईडी के समन की खबर बाहर आती है और उधर बीजेपी तीर कमान बाहर निकाल लेती है। झारखंड में सियासी बयानबाजियां आसमान पर जा पहुंची। बीजेपी ने सिर्फ समन के आधार पर यहां तक मांग कर डाली कि सीएम हेमंत सोरेन को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देकर ईडी की जांच का सामना करना चाहिए। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा कि सीएम को समझना होगा कि जनादेश लूट का लाइसेंस नहीं होता, लूट के पाप को वोट से ढका नहीं जा सकता। वहीं गोड्डा से लोकसभा सांसद फिर बीजेपी के निशिकांत दुबे ने कहा कि जब लालू यादव और मधु कोड़ा को ईडी और सीबीआई ने पकड़ा था तो केंद्र में उनकी ही सरकार थी, तब जांच पर किसी ने सवाल नहीं उठाया। यूपीए की तरफ से इस हमले का जवाब देने की कमान कांग्रेस ने संभाली। पार्टी के प्रवक्ता राजीव रंजन ने ईडी के समन को बदले की कार्रवाई बताते हुए कहा कि बीजेपी विपक्षी दल के नेताओं की छवि धूमिल करना चाहती है, वरना ईडी क्या कार्रवाई कर रही है और क्या कार्रवाई करने वाली है यह बीजेपी के नेताओं के जरिए कैसे लीक हो जाता है। राजीव रंजन ने कहा कि बीजेपी चोर दरवाजे से राजनीति करना चाहती है जो कभी सफल नहीं होगा। आपको याद हो तो ईडी ने 19 जुलाई को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को मनी लॉन्ड्रिंग और अवैध खनन के आरोपों में गिरफ्तार किया था। ईडी ने अपनी चार्जशीट में बताया था कि पंकज मिश्रा ने 42 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है। साथ ही झारखंड में 1000 करोड़ से अधिक का अवैध खनन भी किया गया। फिलहाल पंकज मिश्रा न्यायिक हिरासत में है, जेल में है और रिम्स में उनका इलाज चल रहा है। इसके बाद ईडी ने दो और लोगों को गिरफ्तार किया। उनसे पूछताछ के बाद दावा किया गया कि पंकज मिश्रा न्यायिक हिरासत में भी फोन के जरिए अधिकारियों के संपर्क में थे और लोगों को धमकाने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नाम का इस्तेमाल कर रहे थे। कुल मिलाकर हेमंत सोरेन पर हाथ डालने में ईडी की तेज चाल के बाद सियासत में यह चर्चा आम हो गई है कि सोरेन ने बीजेपी से पंगा लेकर मुसीबत मोल ले ली है और उन्हें आज नहीं तो कल मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी ही पड़ेगी। लेकिन क्या यह इतना आसान होगा? क्योंकि हेमंत सोरेन को जेल में डालने का मतलब होगा उन्हें झारखंड की राजनीति का सबसे बड़ा नायक बना देना। आदिवासी बहुल राज्य झारखंड में इसकी जो प्रतिक्रिया होगी, भाजपा इसका हिसाब लगा रही है और जिस दिन उसने इसका हिसाब लगा लिया सोरेन जेल में होंगे। तब तक इसकी भूमिका बनाई जाती रहेगी रोज।
फिलहाल इस स्क्रिप्ट के हिसाब से उन्हें इतना बदनाम कर दिया जाएगा कि आदिवासी उन्हें खलनायक मानने लगे। लेकिन यह भी सच है कि सियासत के हिसाब में 2 और 2 का जोड़ हमेशा 4 नहीं होता। एक गलत दांव झारखंड की राजनीति में भाजपा को लेकर लंबे समय के लिए आदिवासियों के मन में नफरत के बीज बो सकता है। भाजपा इस बात को समझती है कि शिबू सोरेन को भ्रष्ट साबित करने की तमाम कोशिशों के बावजूद झारखंड में आज तक कोई उनके कद के आसपास भी नहीं पहुंच सका। आदिवासी उन्हें पूजते हैं, हेमंत सोरेन उन्हीं के बेटे हैं। अगर उन्हें जेल में डाला गया तो यह संदेश जा सकता है कि भाजपा अपने दम पर खड़े हुए कद्दावर आदिवासी नेताओं से नफरत करती है और उन्हें देखना तक पसंद नहीं करती। दूसरी तरफ पिछली बार भाजपा ने रघुबर दास पर दांव लगाया था। रघुबर दास आदिवासी नहीं है। इससे आदिवासियों के मन में पहले से यह बात है कि भाजपा एक गैर आदिवासी को उनके ऊपर थोप कर रखना चाहती है। यूपीए अगर इस नैरेटिव के साथ आगे बढ़ता है तो भाजपा के लिए जवाब देना मुश्किल हो जाएगा। इसका जवाब देने की कोशिश में वो और घिरती चली जाएगी। इसलिए भाजपा ये तो चाहती है कि हेमंत सोरेन को घेरा जाए, लेकिन साथ में वो ये भी नहीं चाहती कि उन्हें हीरो बनने का कोई मौका मिले। यूपीए की बैठक में कांग्रेस और आरजेडी दोनों ने हेमंत सोरेन के नेतृत्व में विश्वास जताकर अपने इरादे साफ कर दिए हैं कि अगर भाजपा ईडी ईडी खेलती है तो उसे आदिवासी बनाम आदिवासियों से नफरत की राजनीति का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_india और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। आप सबको फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।